हेलो दोस्तों, मैं उमाशंकर आपको अपना channel tricky by US Gupta में स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मैं झारखंड बोर्ड परीक्षा 2023 के आठवीं में पढ़ने वाले विद्यार्थी की को आंसर की आंसर की लेकर आया हूं। अर्थात वैसे विद्यार्थी जो अभी मैथ अर्थात गणित का एमसीक्यू क्वेश्चन का एग्ज़ाम दे दिए हैं और वे अपना ओएमआर सीट अर्थात आपका आंसर अपना आंसर नहीं मिलाए होंगे तो इस वीडियो से आप आंसर मिला सकते हैं और देख सकते हैं कि आपने कितना क्वेश्चन सही किया और कितना गलत किया। अर्थात आप चुपके से देखें और कमेंट करें कि कितना आपका नंबर आया। तो चलिए दोस्तों, आज मैं आठवीं आठवीं के एमसीक्यू क्वेश्चन का आंसर बताने वाला हूँ, इसीलिए आप वीडियो पर लास्ट तक बने रहिएगा और हो सके तो मेरे चैनल को शेयर तथा सब्सक्राइब करना नहीं भूलेंगे दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसा कि यहाँ आप देख रहे हैं, यहाँ पर आपका क्वेश्चन यह गणित मैथमेटिक्स का है। इसमें टोटल क्वेश्चन नंबर एक से लेकर पचास तक क्वेश्चन दिए हुए रहेंगे और इसका ऑप्शन भी दिए हुआ रहेगा, उसको देखकर आपको टिक मारना है। तो चलिए हम आपको डायरेक्ट आंसर बताऊंगा। अगर आप इसका सॉल्यूशन देखना होगा तो मैं इसका नेक्स्ट वीडियो में इसका सॉल्यूशन दे दूंगा। तो चलिए किस तरह से यहाँ पर देखना है उस सबके बारे में हम लोग यहाँ विस्तार से देखते हैं। तो हमारा क्वेश्चन यहाँ कह रहा है सबसे छोटी पूर्ण वर्ग संख्या क्या है। तो जैसा कि आपको मालूम होगा, पूर्ण वर्ग संख्या अर्थात गिनती की संख्या को में जब शून्य को शामिल कर दिया जाता है तो पूर्ण वर्ग संख्या होती है। अर्थात पूर्ण वर्ग संख्या को हम लोग डब्लू से सूचित करते हैं और डब्लू से सूचित करते हैं तो सबसे पहली संख्या पूर्ण वर्ग की जीरो होती है, एक दो तीन डॉट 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 अनगिनत तक होती है। इसीलिए सबसे छोटी पूर्ण संख्या इसका क्या हो जाएगा, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। इसके बाद अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, सबसे छोटी भाज्य संख्या क्या है। जैसा कि आप जान रहे होंगे, भाज्य संख्या और अभाज्य संख्या। भाज्य संख्या जो पूरी तरह से विभाजित हो जाए अर्थात और किसी अपने आप से और स्वयं से इसके अतिरिक्त और कोई संख्या से विभाजित होता है तो उसी को हम लोग भाज्य संख्या कहते हैं। जबकि अभाज्य संख्या वैसी संख्या जो अपने आप से और एक से विभाजित होती है उसे अभाज्य संख्या कहते हैं। तो यहाँ कह रहा है सबसे छोटी अभाज्य भाज्य संख्या क्या हो जाएगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, चार। अगला क्वेश्चन यहाँ कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा गुणात्मक तत्समक है। तो गुणात्मक तत्समक मतलब होता है कि उसको गुणा करने पर वही संख्या प्राप्त हो जाए। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर एक, ऑप्शन नंबर दो दोनों हो जाएगा, क्योंकि एक गुना एक करेंगे तो हमको वन मिलेगा, जबकि जीरो गुने जीरो करेंगे तो भी हमको जीरो मिलेगा, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन कह रहा है नौ बटा माइनस सेवन का योज प्रतिलोम क्या होगा। अर्थात जैसा कि आप जानते हैं वो योज प्रतिलोम का अर्थ ही होता है योज मतलब चिन्ह और प्रतिलोम मतलब उल्टा। अर्थात इसमें हमको कुछ नहीं करना है, सिर्फ चिन्ह को चिन्ह को हम लोग को प्रतिलोम अर्थात उल्टा कर देना है। अगर यहाँ पर प्लस रहेगा तो हमको माइनस कर देना है, अगर यहाँ पर माइनस रहेगा तो प्लस कर देना है। इसीलिए यहाँ देख रहे हैं कि यहाँ पर माइनस है तो इस माइनस का प्लस हो जाएगा, अर्थात इसमें चिन्ह को बदल दिया जाता है, नेगेटिव को पॉजिटिव, पॉजिटिव को नेगेटिव कर दिया जाता है। इसीलिए ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा नौ बटा सात। इसके बाद अगला क्वेश्चन कह रहा है ऐसी परिमेय संख्या जो स्वयं का व्युत्क्रम है, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, कोई नहीं है। इसके बाद अगला क्वेश्चन यहाँ देखिए कह रहा है ग्यारह बटा चौबीस भागा डॉट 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 बराबर माइनस ग्यारह बटा पंद्रह में रिक्त स्थान में क्या होगा। तो आप यहाँ पर यहाँ पर जो संख्या दिया हुआ है उसको एक्स बाई वाई मानकर, जैसा कि यहाँ पर आपको सोल्यूशन दिखा रहा हूँ, इस तरह से आप मानकर इसका आंसर बता सकते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा चौथा ऑप्शन नंबर चार। यहाँ कह रहा वन बाई टू और एक बटा चार के मध्य एक परिमेय संख्या बताइए। अर्थात यहाँ पर इन दोनों के मध्य के बारे में बताने के लिए कह रहा है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। अगला क्वेश्चन कर रहा है कि निम्नलिखित में से किस संख्या के वर्ग का इकाई अंक एक होगा। अर्थात कह रहा है किसी संख्या के वर्ग का इकाई अंक एक होगा, तो कौन सी संख्या होगा। अगर सम का वर्ग करेंगे तो सम ही होता है, अगर विषम का वर्ग करते हैं तो विषम होता है। इसीलिए यहाँ पर विषम संख्या हो जाएगा जिसका इकाई अंक अर्थात एक का स्क्वायर कीजिएगा तो इकाई अंक एक आएगा, जबकि नौ का स्क्वायर करेंगे तो हमारा इकाई अंक एक ही आएगा, इसीलिए हमारा विषम संख्या ही होगा जिसका इकाई अंक एक आएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन कह रहा है 0.25 का वर्गमूल निकालने के लिए, तो आपको सिंपल तरीका से हम बता देते हैं, वर्गमूल निकालना होगा तो सबसे पहले आप उसको जो संख्या दिया हुआ है उसको हम पीछे से जोड़ा मिलाएंगे। तो यहाँ पर जोड़ा मिला दिए और जोड़ा मिलाने के बाद देखेंगे कि कौन इसका इकाई अंक क्या है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि इकाई अंक यहाँ पर पाँच है, तो यहाँ पर पाँच लिख देंगे। और यहाँ पर देखेंगे कि इसके बाद जो संख्या हो यहाँ पर देख रहे हैं कि पाँच है तो पाँच लिख दिए। और यहाँ पर देख रहे हैं कि पच्चीस पच्चीस का वर्गमूल होता है पाँच। इसके बाद देख रहे हैं कि दो अंक के बाद दशमलव है, इसीलिए एक अंक के बाद दशमलव बैठा देंगे। इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन है नाइन नाइन नौ सौ निन्यानवे के पावर जीरो का संख्यात्मक मान क्या होता है। जैसा कि आप जानते हैं ए के power zero equal to one होता है, इसीलिए राइट आंसर दूसरा हो जाएगा। टू के पावर वन गुने फाइव के पावर टू गुने सेवन के पावर जीरो बराबर है, तो यहाँ देखिए दो का पावर एक है तो दो हो जाएगा, पाँच का स्क्वायर पचास पच्चीस और सेवन के पावर जीरो का मान एक होता है तो पाँच दूना पच्चीस, पच्चीस दूना पचास, ऑप्शन नंबर ए।
यहाँ अगला क्वेश्चन कह रहा है टू एक्स का x plus three equal to, यहाँ देखिए यहाँ पर आधार सेम है, आधार सेम होने पर x plus three equal to one हो जाएगा, तो x equal to one minus three, तो x equal to minus two, right answer चार। यहाँ देखिए यदि x बराबर वन और y बराबर माइनस टू हो तो इस x square plus y square का मान बैठाने पर तो इसका राइट आंसर यहाँ देखिए सोल्यूशन कर दूंगा, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन पाँच। अगला क्वेश्चन यहाँ देखिए x square minus x plus one किस प्रकार का बीज में देखा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन। इसके बाद अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, तो यहाँ देखिए five five m square plus minus four इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार। इसके बाद अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, तो अगला क्वेश्चन यहाँ देख रहे होंगे, तो यहाँ करा एक्स बराबर जीरो रखने पर तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो। इसके बाद अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, किसी संख्या के दुगने में आठ जोड़ने पर बत्तीस प्राप्त होता है तो संख्या क्या हो जाएगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। इसके बाद अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, तो अगला क्वेश्चन करा यदि पी बटा सेवन इक्वल टू इतना है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं, तो यहाँ पर देखिए एक टीवी का अंकित मूल्य इतना रुपया है, बाटा इतना रुपया है, तो टीवी का मूल्य के विक्रय मूल्य क्या हो जाएगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन। इसके बाद अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, तो यहाँ पर जो देख रहे हैं किसी त्रिभुज से में अधिक से अधिक अंतःकोण कितने होते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक तीन। इसके बाद अगला क्वेश्चन यहाँ जो देख रहे हैं, यहाँ का एक समांतर चतुर्भुज जो जिसका प्रत्येक कोण समकोण होता है तो क्या कहलाता है, तो यह इसका राइट आंसर हो जाएगा आयत कहलाता है, ऑप्शन नंबर एक। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, यहाँ दी गई आकृति में एक्स का मान दिया हुआ है तो अन्य का मान क्या, एक्स का मान क्या होगा, तो इसके लिए राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक पैंतीस डिग्री। इसके बाद अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, तो यहाँ देखिए रॉयल सूत्र में यहाँ पर पूछ रहा है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो। इसके बाद अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, क्वेश्चन नंबर यहाँ देखिए रॉयल सूत्र का फॉर्मूला पूछ रहा है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं कि एक फलक एक घन के फलकों की संख्या कितनी होती है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर छः, अब सॉरी ऑप्शन नंबर एक आंसर छः। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं, तो यहाँ पर देखिए एक घनाभ के में कितने फलक होते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन सी थ्री डी आकृति है जिसका आयतन होता है वही थ्री डी होता है, तो इसीलिए ऑप्शन नंबर एक। इसके बाद अगला क्वेश्चन यहाँ कह रहा है एक घनाभ में कितने किनारे होते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। इसके बाद अगला क्वेश्चन यहाँ देखिए कह रहा है एक घन की एक घन जिसकी भुजा इतना है, तो जानते हैं घन का <clears throat> आयतन बराबर होता है ए क्यू, अर्थात सात का क्यू तीन सौ तैंतालीस होता है, ऑप्शन नंबर तीन।
इसके बाद अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन यहाँ कह रहा है क्वेश्चन नंबर तीस, यहाँ पर आपका पृष्ठीय क्षेत्रफल घन के पृष्ठीय क्षेत्रफल दिया हुआ है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो। इसके बाद अगला क्वेश्चन यहाँ जो देख रहे हैं, यहाँ पर आयतन निकालने के लिए कर रहा है, सब दोनों सबका मल्टीपल कर देंगे। यहाँ पर जिसे देख रहा है तो इसका राइट आंसर छत्तीस। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं तो यहाँ पर देखिए बारंबारता कह रहा है तो बारम्बार मिलान चिन्ह निकालने के लिए तो मिलान चिन्ह पाँचवा नंबर से कट जाता है तो इसके लिए राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर चार। इसके बाद अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं तो अगला क्वेश्चन में भी कह रहा है मिलान चिन्ह देखना है, इसमें बारह बारह चौदह है तो चौदह का मिलान चिन्ह यहाँ पर ऑप्शन नंबर आप इसको डायरेक्ट कर सकते हैं, ये हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, यहाँ पर वर्ग अंतराल निकालने के लिए कह रहा है, मैंने निकाल दिया, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो। इसके बाद अगला क्वेश्चन कह रहा है, यहाँ देखिए परिसर निकालने के लिए तो परिसर बराबर होता है अधिकतम माइनस न्यूनतम, आठ नौ में से एक घटा देंगे, आठ ऑप्शन नंबर एक। इसके बाद अगला क्वेश्चन यहाँ देखेंगे, यहाँ पर देखिए निम्न सीमा बोल रहा है, अर्थात जो कम होता है वही निम्न सीमा होता है, इसीलिए राइट आंसर दो। इसके बाद अगला क्वेश्चन हम लोग यहाँ देखते हैं तो यहाँ कह रहा है दो पहलुओं को एक साथ उछालने पर प्राप्त परिणाम, अर्थात परिणाम कितना हो सकता है, तो यहाँ राइट आंसर है चार। इसके बाद अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं तो अगला क्वेश्चन हमारा यहाँ कह रहा है पाइक चार्ट के लिए वृत्तीय कमान कितना होता है, तो तीन सौ साठ डिग्री होता है, ऑप्शन नंबर चार। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं, आंकड़ों का निरूपण निम्न में से किसके द्वारा नहीं होता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वर्ग द्वारा नहीं होता है। इसके इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं, जब हम एक पासे को फेंका जाता है तो सम आने की परीक्षा, अर्थात सम आता है तीन बटा छः, कट करेंगे तो वन बाई टू। इसके बाद अगला क्वेश्चन हम लोग यहाँ देखते हैं, तो एक थैले में यहाँ पर चार नीली गेंद, दो हरी गेंद और पाँच काली गेंद तथा थैले के अंदर बिना जैसा एक गेंदा निकाल लिया जाता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। इसके बाद अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, तो अगला क्वेश्चन यहाँ जो देख रहे हैं, एक का पासे को एक बार फेंकने पर प्राप्त परिणाम कितना होता है, तो एक पासे को पर, प्राप्त परिणाम हो जाएंगे छः, क्योंकि पहलू जो पासा में छः फलक होते हैं इसीलिए नंबर छः होंगे। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ एक्स का मान निकालने के लिए कह रहा है, तो यहाँ देख रहे हैं एक्स कितना है, छः है, तो छः से डिवाइड कर देंगे तो राइट आंसर ये हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं, तो अगला क्वेश्चन हमारा यहाँ कह रहा है, यहाँ पर भुज कह रहा है, तो जो एक्स होता है वही भुज होता है, तो इसीलिए राइट आंसर हो जाएगा तीन। इसके बाद अगला क्वेश्चन यहाँ कह रहा है, इसमें कोटि कह रहा है, तो वाई अक्ष को हम लोग कोटि कहते हैं, इसका राइट आंसर हो जाएगा माइनस फोर। इसके बाद अगला क्वेश्चन कह रहा है, यहाँ देखिए माइनस माइनस रहता है तो तृतीय चतुर्थांश कहलाता है, इसीलिए राइट आंसर तीन। इसके बाद अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, तो अगला क्वेश्चन यहाँ कह रहा है मूल बिंदु का निर्देशांक क्या होता है, ऑप्शन नंबर एक जीरो जीरो। इसके बाद अगला क्वेश्चन यहाँ देखते हैं, तो यहाँ पर देखिए आपको ए और बी का मान निकालने के लिए कह रहा है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दो।
इसके बाद अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। तो यहाँ बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल बोल रहा है तो यहाँ पर हो जाएगा two pi R into H, option number दो। इसके बाद लास्ट क्वेश्चन यहाँ देखिए, शंक्वाकार आकृति का उदाहरण है, इसका राइट आंसर होगा तुर्की टोपी। तो आई होप यह वीडियो अगर अच्छा लगा होगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और जितना हो सके अपने दोस्तों में शेयर करना नहीं भूलेंगे। फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, बेस्ट ऑफ लक।